शारूप खान के राकेश शर्मा की बायोपिक छोड़ने को लेकर फिर आई बड़ी ख़बर फैंस हो जाएंगे खुष्ट फिल्म जीरो के उमीद पर खरीना उतरने से शारूप खान निराश हो गए थे बीच में अफवाग थी कि उन्होंने फिल्म सारे जहां से अच्छा से पैर पीछे खीच लिये हैं इस फिल्म से किनारा करने की वज़य में उनकी अगली फिल्म डॉन्टीन को बताया गया था जूम के मताबिक फिल्म सारे जहां से अच्छा के लेखका जुम्राजावली शारो के फिल्म छोड़ने की खबर को फेक बताया है शारो खान अभी भी इस फिल्म का हिस्सा है और जल्द ही इसकी आदिकारिक घोशना की जा सकती है फिल्म सारे जहां से अच्छा का नाम पहले सेलूट था जो भारत की ओर से अंतरिक्ष में जाने वाले पहले अंतरिक्ष यात्री राकेश शर्मा पर बनाई जानी है गवर तलब है कि फिल्म पहले आमिर खान को दी गई थी जिसे उन्होंने करने से मना कर दिया था बाद में आमिर ने शाहरोग खान को इस फिल्म में लेने को कहा शाहरोग खान ने भी पुष्टी की थी कि वे हैं बायोपिक कर रहे हैं फिल्म के निर्माता सिधार्त रॉय कपूर ने एक इंटर्व्यू में कहा था कि जल्द ही इसकी आदिकारिक घोशना की जाएगी बीते वर्ष 21 दिसंबर को शाहरोग खान की मुस अवेटेट फिल्म जीरो रिलीज हुई थी जो बॉक्स आफिस कुछ खास कमाल नहीं कर पाई हाला कि फिल्म से शाहरोग खान को बहुत उम्मीदे थी लेकिन ऐसा ना हो सका बता दे कि शाहरोग खान फरहान अफ्तर की डॉन टीम में भी लीड रोल में नज़र आएंगे